देखिए किसान साथी, जो अभी तक की हमारी खेती थी वो खेती के बारे में हम बताने जा रहे हैं। जो किसान साथी अभी तक हम आप लोगों को दिखा रहे थे कि इस खेती से हमें क्या हो सकता है, तो लेकिन किसान साथी जो आपकी हमारी खेती लगी है वो है मिर्ची की खेती। मिर्ची की खेती से क्या होता है, जो इस समय का समय है, समय के साथ की जो खेती है, मिर्ची की खेती ताबड़तोड़ है। तो ताबड़तोड़ खेती में किसान साथियों यदि आप मुनाफा लेना चाहते हैं, अच्छा इनकम कमाना चाहते हैं, तो किसान साथियों आप मिर्ची की खेती कीजिए। मिर्ची की खेती से क्या होता है कि किसान साथियों ये जो समय के साथ लगाए जाते हैं, तो अभी आपको हम थोड़ा दिखाएंगे कि हमारा जो ये पौधा लगा है, आप देख सकते हैं किसान साथियों, ये हमारा जो पौधा है ये अभी तीस से पैंतीस दिन का करीब से इस पौधा है और इसमें फूल और फल के मतलब उपचार होने लगे हैं, गिरने लगे हैं फल और फूल इस तरह। तो किसान साथियों यदि आप मिर्ची की खेती करना चाहते हैं तो आपके पास अभी समय है और आप जा कर के अगर नर्सरी नहीं लगाएँ तो नर्सरी लगा सकते हैं, अभी कोई समस्या आपको नहीं आएगी क्योंकि नर्सरी भी आपकी बहुत ही अच्छी समय लग सकती है। तो किसान साथियों तो आप मई में लगाना चाहते हैं तो आपके पास ये समय है, आप नर्सरी डाल दीजिए और लास्ट मई तक आप अपनी जो मिर्ची है उसकी रोपाई करवा दीजिए। तो किसान साथियों यदि आप मिर्ची लगाना चाहते हैं तो आप मिर्ची देख सकते हैं। थोड़ा मैं आपको इस खेत को दिखाना चाहूँगा, ये सब प्लाट है खेत की, वो दिखाना चाहूँगा चारों तरफ। किसान साथियों ये आप देख सकते हैं, ये जो मिर्ची है तो ये मेरी कौन सी प्रजाति की मिर्चियाँ हैं तो आपको दिखाऊंगा किसान साथियों कि ये मेरा नामधारी के नाम से आती है और इसकी जो मैंने बीज लाई थी ये बीज मिर्चियों में सबसे उपयुक्त माना जाता है जो नामधारी के हैं। किसान साथियों ये जो मिर्ची है इस मिर्ची का डिमांड बहुत ही अच्छा बना रहता है, गर्मियों में सबसे ज़्यादा इसका डिमांड रहता है क्योंकि किसान साथियों एक पौधा लगभग हमें ये डेढ़ से दो किलो के करीब लास्ट तक जब तक ये पौधा रहेगा तब तक हमें फल दे करके जा सकता है। एक पौधों में लगभग डेढ़ से दो किलो के करीब यह फल जा दे करके जा सकता है। तो किसान साथियों हमें अनुमान होगा कि जब इसका डिमांड मंडियों में जाएगा तो इसका क्या डिमांड रहेगा, क्योंकि इस समय रेट टू रेट की जो हम बात कर लेंगे किसान साथियों तो ये हो सकता है कि हमारा चालीस से पचास रुपये के करीब किलो में बिक सकता है। तो किसान साथियों मिर्ची किस तरह लगी है और मिर्ची लगाने का जो समय था बहुत ही बेहतरीन समय हो गया था, इसलिए रोपाई की थी। लेकिन रोपाई के साथ और भी किसान साथियों आपको मैं बताना चाहूँगा कि सबसे पहले आपको खेत किस तरह तैयार करना है। किसान साथियों आप देखे होंगे अक्सर करके कि हमारे जो पौधे हैं ये सूख जाते हैं। पौधों में से ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो सूखन के पौधे में समस्या आ जाती है कि हमारे पौधे सूख जाते हैं, पत्तियाँ हमारी ठिठुर जाती हैं, फूल और फल की समस्याएँ आती रहती हैं। तो आपको खेतों के नियंत्रण के लिए क्या करना होगा, तो किसान साथी यदि आप खेती करने जा रहे हैं उससे पहले की बात कर लें, जब आप अपनी खेत को तैयार करने जा रहे हैं तो आपको कौन सी दवा का उपचार करना है, कौन सी देसी दवा का उपचार करना है। तो किसान साथियों, आप अभी तक की जो खेती नहीं की है लेकिन खेती करने जा रहे हैं तो मिर्ची की खेती का जो शेष समय है बहुत ही बेहतरीन समय है, आप नर्सरी लगा सकते हैं, लास्ट मई तक आप अपनी रोपाई करवा सकते हैं। तो चलिए हम खेतों की बात कर लेंगे किसान साथियों की अपने खेतों में किस तरह हमें क्या मिलाए हैं, तभी हम खेत तैयार किए, क्योंकि इसमें जब बारिश हो जाएगी, बारिश के टाइमों तक ये रहेगा जो हमारा फसल है, और बारिश के मौसम में ज़्यादातर उकठा रोग लगने की समस्या हो जाती है और सुकड़ पत्तियाँ हमारी जो है सिकुड़ जाती हैं और पौधे सूखने लगते हैं। तो किसान साथियों, सूखने की बात कर लें तो सूखने की समस्या हर एक समय में आती रहती हैं। तो किसान साथी, अब हम देख सकते हैं कि जो मिट्टी आपको दिख रही हैं वो मिट्टियाँ कितनी पावरफुल हैं। किसान साथियों, इसको मैं जब खेत को तैयार किया था तो किस तरह तैयार किया था, इसमें सबसे पहले की बात कर लें देसी खाद का, इसके बाद पोटाश की मात्रा, इसके बाद सुपर फास्ट की मात्रा, इसके बाद डीएपी, ये चारों मिला करके मैंने डाला। इसके बाद चूने की मात्रा। किसान साथियों, अक्सर करके कैल्शियम की कमी, जैसे कि हम लोगों में भी कमी आ जाती है, कैल्शियम की मात्रा हमें भी चाहिए, जैसे हमारे शरीर है तो इसमें कैल्शियम की मात्रा होना चाहिए। उसी प्रकार इस खेतों को कैल्शियम की मात्रा देना बहुत ही ज़रूरी है। कैल्शियम की मात्रा देने के लिए हमें चूने का इस्तेमाल किया गया है। किसान साथी, चूने का इस्तेमाल करने से क्या होता है कि हमारे पौधे में जो सूखापन आता है, जो पौधे हमारे एकाएक सूख जाते हैं और उसमें अनेक प्रकार की समस्या आ जाती है कि पत्तियाँ सिकुड़ रही हैं। तो इस तरह किसान साथी, यदि आप करना चाहते हैं, एक एकड़ करना चाहते हैं या एक बीघा करना चाहते हैं, उस अनुसार से आप अपनी खेतों में चूने का इस्तेमाल ज़रूर करें। चूने के डाल करके ही इसके बाद अपने खेत को पलेवा नुमा बना करके और अच्छे से तैयार करके खेतों को दो तीन बार रोटावेटर से, कल्टीवेटर से जोता करके, फिर पाटा लगवा करके, पाटे के साथ साथ फिर आप बेड बना सकते हैं। बेड आपको थोड़ा दिखाना चाहूँगा किसान साथियों कि कितनी कितनी दूरी पर आपको लगाना है, लाइन से लाइन की दूरी कितनी है, तो ये सब डिटेल्स जानकारी के साथ देख सकते हैं आप लोग किसान साथियों। जो ये मेरा बेड है, लाइन से लाइन की दूरियां हैं, ये लगभग दो फुट के करीब हैं किसान साथियों। ये जो है पौधे की पौधे की दूरियां दो फुट हैं और जो लाइन टू लाइन की दूरियां हैं लगभग शेष दो ही फुट ये भी है किसान साथी, जो कि डेढ़ फुट के करीब है और डेढ़ नहीं बल्कि दो ही फुट के करीब ये आ सकता है किसान साथियों, देख सकते हैं। और जो लाइन से लाइन की दूरियां हैं, पौधे से पौधे की दूरियां हैं, ये भी दो फुट के करीब है, ये बराबरी में होंगे। और ये जो पौधे हैं इसमें कोई समस्या नहीं आ सकती है। जब अटैच नहीं करेंगे, ये पौधे बढ़ेंगे हमारे, जो ग्रोथ करेंगे तो हमें कोई समस्या इसमें नहीं आएंगी फूल और फल झड़ने में। जैसे कि हमें खरपतवार नियंत्रण के लिए क्या करना होगा, और खरपतवार के साथ हमें जैसे इसके निराई गुड़ाई करना बहुत ही अति आवश्यक होती है। सबसे महत्व माना जाता है कि अपने खेतों में हमें फसलों के लिए रख रखाव के लिए बहुत ही उपयुक्त माना जाता है। तो उसी साथ किसान साथियों, इस समय जो हम सिंचाई की बात कर लें, जो प्रचंड गर्मी की सिंचाइयाँ होती हैं, तो इसमें देख सकते हैं आप कि हम आपको दिखाएंगे जब कभी भी आपको सिंचाई करना है तो शाम के समय करना है। शाम के समय लगभग तीन से चार बजे के करीब आपको करना है। और करने के साथ आपके जो नाली आपको दिख रही हैं तो इसमें क्या होता है, नियंत्रण करना है, पानी को एकदम बहुत ही हल्के जाने देना है और नमीदार आपको बना देना है। इसके साथ आपको इसमें पानी नहीं टिकना चाहिए। अगर पानी टिक रहा तो आप कहीं अलग स्थिर में जगहों में निकाल दीजिए। इसके साथ किसान साथियों सबसे ज़्यादा सिंचाई की भी इस समय महत्व होती है। बराबर नमी होनी चाहिए हमारे फसल में और ज़्यादा पानी की मात्रा नहीं देना है, क्योंकि अगर आप दोपहर में लगा रहे हैं तो आपकी समस्या आ सकती है, आपके फसलों में, आपकी फसल के लिए बहुत ही समस्या आ सकती है। इसी के, इसी वीडियो के साथ किसान साथियों मैं आप लोगों को ये जानकारी दी है, तो इसके लिए मैं हर एक किसान भाइयों से कहना चाहूँगा जय हिंद।